तो दोस्तों, जब पहली बार हम लोग ने kang को Ant Man and the Wasp Quantumania में देखा था तो वो हर एक सुपर हीरो को हर एक टाइमलाइन से रिमूव करना चाहता था। और अब टेबल कैसे टर्न हुए हैं, अब हर एक टाइमलाइन से kang रिमूव होने वाला है, जो कि सबूत देता है हम लोग को kang dynasty का टाइटल हटने से। यानी दोस्तों, marvel ये तय कर लिया है कि वो kang को रिकास्ट नहीं करने वाला, बल्कि पहले उसे मिनिमाइज़ करेगा, फिर कम्प्लीटली रिमूव कर देगा। I think Marvel के पास इसके पीछे एक वैलिड रीज़न है। सबसे पहली बात जॉनथन मेजर्स का, उसके बाद यहाँ पे जो भी उनके पास ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्ट है, शायद यही कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा कि जॉनथन मेजर्स के अलावा कोई और एक्टर kang का रोल नहीं प्ले कर सकता है। तो कुछ पुरानी अनयूज क्लिप्स लेके kang को दिखा के, कोई बढ़िया एक्सक्यूज़ देके kang को हमेशा के लिए टाइमलाइन से मिटा देंगे। और इसके पीछे टीवीए, डेडपूल ये सब काफ़ी हम लोग को साथ देने वाले हैं। लेकिन इन सब के अलावा marvel ने जब ये तय कर ही लिया है कि Avengers 5 का टाइटल चेंज हो जाएगा, यानी कि जो kang dynasty अनाउंसमेंट हुई थी वो नहीं रहेगा, तो इसके पीछे marvel अब आगे क्या करने वाला है? क्योंकि अगर हम लोग बात करें 2024 की, तो यहाँ पे हम लोग को मूवीज़ में deadpool 3 देखने को मिलने वाली है। और टीवी शो की बात करें तो हम लोग को एको, जो कि ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, उसके बाद एक एगथा की टीवी सीरीज़ जिसके लिए अभी कोई हाइप नहीं है, वो देखने को मिलने वाली है। इन सब के अलावा बहुत सारी marvel टीवी सीरीज़ है, जैसे कि what if season 3, वो शायद दिसंबर में आ सकता है, और आयरन हार्ट का अभी कंफर्मेशन नहीं हुआ है। तो यहाँ पे marvel अब अपने क्रिएटर्स को थोड़ा टाइम दे रहा है
ताकि वो लोग आराम से बैठ के अपने कंटेंट की क्वालिटी को इम्प्रूव कर ले बिना क्वांटिटी का टेंशन लिए। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसकी अगली मूवी की, जो कि है एवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स, तो उसमें भाई कोई चेंजेस नहीं होने वाला, क्योंकि उसमें एक से बढ़कर एक सुपर हीरोज़ और सुपर विलन्स हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे जो पुराना प्लॉट होने वाला था Avengers 5 का, वो कुछ इस तरीके का था। तो जैसे कि Avengers 5 जब शुरू होती तो यहाँ पे जो भी यंग एवेंजर्स हैं, जो कि अभी हाल ही में सुपर हीरोज़ बने हैं,
वो और बचे हुए ओल्ड एवेंजर्स वो kang से बैटल करने जाएंगे, लेकिन कामयाबी उनके हाथ नहीं लगेगी। जैसे कि एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर का प्लॉट था कि एवेंजर्स लड़े थे लेकिन थैनोस से हार गए थे, बाद में जाके वो यहाँ पे टाइम ट्रेवल बल्कि मल्टीवर्सल पोर्टल का सहारा लेके हर एक सुपर हीरो को असेंबल करेंगे, जो कि सुनने में काफ़ी कॉन्सेप्ट कूल लगता है।
बल्कि ये
लेकिन यहाँ पे ये भी हो रहा था कि सीक्रेट वॉर किसी एक प्लेस पे नहीं होगी, बल्कि मल्टीपल प्लेस पे होगी, मल्टीपल टाइमलाइन पे होगी, जहाँ पे मल्टीपल एवेंजर्स मल्टीपल विलन से बैटल भी करेंगे। वाओ। लेकिन यहाँ पे Avengers 5 की बात करें तो वो बिल्कुल चेंज हो गई है, जो कि अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल उठाता है, आखिरकार Avengers 5 में कौन विलन होगा और इसकी स्टोरी लाइन कैसी होगी। हालांकि दोस्तों टीवीए और डेडपूल ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं की कहानी को ख़त्म करने के लिए। और आखिरकार दोस्तों विलन्स की बात करें तो लंबी लाइन लगी हुई है, doctor doom, उस सब के बाद गैलेक्टस, यहाँ तक कि बियॉन्डर, और फिर अगर हम लोग बात करें यहाँ पे एक और विलन की जो कि हम लोग को एवेंजर्स एंड गेम में देखने को मिलने वाला था, लेकिन उसकी जगह एक ऑल्टरनेट टाइमलाइन का थैनोस आ गया।
तो वो है अनाइलस, जो कि नेगेटिव जोन यानी कि क्वांटम रेल्म में रहता है, अगर आप लोग कॉमिक्स में पढ़ेंगे उसके बारे में तो। और एक बार तो अनाइलस, doctor doom और यहाँ तक कि kang तीनों मर्ज होके एक अजीब से विलन बन गए थे। हालांकि अब ऐसा पॉसिबल नहीं क्योंकि kang ही डिलीट हो गया। लेकिन मैं यहाँ पे ये सोच रहा हूँ कि kang के कैरेक्टर के जाने से कितना ज़्यादा लॉस हो रहा है marvel को, क्योंकि दोस्तों marvel ने kang के कितने वेरिएंट्स हम लोग को दिखाए थे क्वांटम मेनिया के पोस्ट क्रेडिट सीन में, और ऑडियंस की एक्साइटमेंट का लेवल भी बढ़ गया, अपनी जो ऑडियंस है वो ये सोच रही थी कि kang के हर एक वेरिएंट्स हम लोग को हर एक एवेंजर्स मूवी में देखने को मिलेंगे या फिर टीवी शो में भी देखने को मिल सकते हैं।
जिसकी वजह से
अब जैसे कि अगर हम लोग एग्जांपल लें मून नाइट के सीजन टू का, तो हम लोग को जो रामा टेट वाला kang का वेरिएंट है वो देखने को मिलने वाला था, लेकिन अब ऐसा होगा ये तो बिल्कुल नहीं पता। लेकिन हाँ दोस्तों, kang के जाने से बहुत प्रॉब्लम तो हो रही है और बहुत सारे marvel फैंस इस डिसीजन से खुश भी नहीं है। उनका कहना ये है कि kang में काफ़ी पोटेंशियल था और बहुत कुछ कर सकता था। हालांकि अगर marvel को या फिर के पूरे स्टूडियो को मेजर्स से प्रॉब्लम थी तो उनको तो हटा ही दिया गया ना, एक नई कास्टिंग कर लेते नए कॉन्ट्रैक्ट के साथ, क्या प्रॉब्लम थी। लेकिन यहाँ पे स्टूडियो ने kang को ही डिलीट कर दिया मेजर्स की वजह से, ये सबसे बड़ा लॉस लगता है। और इस लॉस को कैसे रिकवर किया जाएगा, कोई और विलन आएगा तो ठीक है, लेकिन यार kang की बात कुछ और थी और यहाँ पे kang की हाइप बस बिल्ड होने ही वाली थी। यहाँ पे एक्टर और कैरेक्टर को मिक्स करने से चीज़ें सॉल्व नहीं होती हैं। ऊपर से यहाँ पे marvel का एक और स्टेटमेंट यह है कि marvel अपनी क्वांटिटी इसलिए कम कर रहा है ताकि ऑडियंस अब वापस से पुराने marvel को मिस करे, जैसे कि वो हाइप करती थी। तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है, ये आप लोग कमेंट करके ज़रूर।